Welcome friends, स्वागत है आप सभी का हमारे इस यूट्यूब चैनल में। और हम लोग यहाँ पर इंट्राडे इंडिकेटर्स के बारे में बात कर रहे हैं। पिछले सेशन में हमने की इंट्राडे लेवल इंडिकेटर के बारे में बात की थी और आज के सेशन में हम लोग एक और इंडिकेटर देखने वाले हैं और यह TradingView पे फ्री ऑफ कॉस्ट अवेलेबल है और इसका नाम है Option Scalping V2। आपने इसका नाम कहीं ना कहीं सुना ही होगा। और हम लोग आगे चलते हुए इस इंडिकेटर को यूज करना सीखेंगे और देखेंगे किस तरीके से इसकी प्रैक्टिकल इम्पोर्टेंस है trading के अंदर और कैसे ये हेल्पफुल है हमारे intraday trading के लिए। चाहे आप बैंक निफ्टी trading कर रहे हो या निफ्टी फिफ्टी या फिर निफ्टी, कोई भी, आपको ये इंडिकेटर काफ़ी मदद करेगा। और सबसे अच्छी बात यह है कि फ्री TradingView में, यानी कि TradingView का जो फ्री वर्जन है उसमें हमको मैक्सिमम तीन इंडिकेटर का यूज करने का मौका मिलता है। और इसका जब यूज करेंगे ना तो हमारे बहुत सारे इंडिकेटर इसी के अंदर मिले हुए हैं, यानी कि Option Scalping V2 के अंदर मिले हुए हैं, तो काफ़ी हेल्पफुल होगा। चलिए देखते हैं। उससे पहले हमेशा की तरह डिस्क्लेमर ज़रूरी है कि सेबी रजिस्टर नहीं हूँ, कोई स्टॉक रिकमेंडेशन या एडवाइस नहीं दिया जा रहा है कहीं भी, ओनली फॉर एजुकेशनल पर्पस है। आप अपने रिस्क पर यहाँ पर प्ले कर सकते हैं, देख सकते हैं। ओनली फॉर एजुकेशनल पर्पस, जो मैं जानता हूँ मैं आपको कन्वे कर दे रहा हूँ, आप उसका यूज मिसयूज जो करना है कीजिए। I am not responsible for anything. चलिए आगे बढ़ते हैं। हम लोग यहाँ पर आ, आ चुके हैं TradingView में और डायरेक्ट यहाँ TradingView में आप देख रहे होंगे कि बेयर मतलब कि कोई इंडिकेटर यहाँ पर मैंने नहीं लगाया हुआ है और इंडिकेटर को मैंने हाइड किया हुआ है। जो पिछला इंडिकेटर मैंने बताया था वो की intraday Indicator था और मैं बता दूं आपको कि की intraday Indicator में हमको प्रीवियस डे के ओपन हाई लो क्लोज ये डाटा हमको आसानी से मिल जाता है। ये जो येलो लाइन दिख रहा है, ये जो येलो लाइन दिख रहे हैं वो प्रीवियस डे का हाई है। जैसे यहाँ प्रीवियस डे का हाई है तो ये येलो लाइन यहाँ पर बना हुआ है। ये जो ब्लू लाइन है, ब्लू डॉटेड लाइन है, ये यहाँ पर ओपनिंग है और ये जो वाइट है वो यहाँ पर लो है और ये जो रेड है वो प्रीवियस डे का क्लोज है। तो काफ़ी अच्छा अच्छे तरीके से ये चीज़ यहाँ पर विजुअली यहाँ पर रिप्रेजेंट कर दी गई है इस इंडिकेटर के माध्यम से, यानी कि इंट्राडे लेवल इंडिकेटर काफ़ी हेल्पफुल इंडिकेटर है। और आप, आपको इसको देख करके अंदाज़ा हो जाएगा कि ये गैप अप ओपनिंग हुआ है और जहाँ पर ओपन हुआ है लगभग उसी के आसपास ये क्लोजिंग दे रहा है और ये प्रीवियस डे के हाई के पास ये यहाँ पर उसको हाई को रिस्पेक्ट कर रहा है, यानी कि इंट्राडे लेवल इंडिकेटर ने अपना काम तो अच्छा से किया है। ऐसा नहीं कि केवल एक ही जगह यह काम कर रहा है, बहुत जगह काम किया है। और आपको पता ही है कि पूरा जो trading है वह एक प्रोबेबिलिटी पर आधारित है, यानी कि सक्सेस और फेलियर की यहाँ प्रोबेबिलिटी है, कोई भी चीज़ हंड्रेड परसेंट श्योर शॉट नहीं है। तो चलिए आज का जो इंडिकेटर है मैं उसको यहाँ पर एक्टिवेट कर लेता हूँ। इसका नाम है Option Scalping V2। आप इंडिकेटर सेक्शन में जाएं, इस Option Scalping V2 को जब आप टाइप करेंगे तो आपको इस तरीके का इंडिकेटर मिल जाएगा। चूँकि यहाँ पर बहुत सारे लाइंस आपको देखने को मिल रहे हैं, यहाँ पर तीन लाइंस देखने को मिल रही हैं, फिर कहीं कहीं आपको बाई और सेल का सिग्नल भी दिख रहा होगा। यहाँ पर आपको बाई और सेल का सिग्नल भी दिख रहा होगा। एक मिनट में थोड़ा सा इसका यहाँ पर आपको बाई सेल का सिग्नल भी देखने को मिल रहा होगा। इसके सेटिंग में चलते हैं और जानते हैं कि कौन से कंपोनेंट का क्या मीनिंग है। मैंने आपको बताया कि tradingview में आपको तीन फ्री इंडिकेटर्स मिलते हैं यूज करने के लिए, लेकिन ये ऑप्शन स्कैल्पिंग वी टू का आप इस्तेमाल जब करेंगे ना तो आपको वी वैप भी मिल जाएगा, सुपर ट्रेंड भी मिल जाएगा, और यहाँ पर कौन है एवरेज ट्रू ट्रेंड, तो सुपर ट्रेंड के लिए इंपॉर्टेंट है इसलिए यहाँ पर है। और एवरेज वॉल्यूम का आप इंडिकेट भी कर सकते हैं। ये जो स्क्वायर शेप में यहाँ पे बना हुआ है सब, ये एवरेज वॉल्यूम के बारे में भी यहाँ पर हम लोगों को बता रहा है। ये थाउजेंड में है, यानी कि के में। अपने तरफ से आप इसको पैरामीटर्स को चेंज भी कर सकते हैं। आप देखिए सबको इनेबल यहाँ पर रखा हुआ है। ये इनेबल वी वैप, अगर इसको मैं क्लिक करूँगा, इसको मैं डिजेबल कर दिया, फिर आप देखिए यहाँ से लाइन हट गया ना पीछे का, इसको मैं क्लिक करूँगा जब दोबारा वहाँ पर ये लाइन आ जाएगी। ये जो डार्क रेड में मैंने लाइन रखा हुआ है वो वी वैप है। फिर यहाँ पर सुपर ट्रेंड देखिए आपको मिलेगा एक, हाँ सुपर ट्रेंड देखिए हट गया पीछे से, आप देखते रहिए उसके इफेक्ट को आ गया। ये जो ग्रीन और रेड हो रहा है ना क्रॉसपॉन्डिंग, यानी ग्रीन और रेड सुपर ट्रेंड इंडिकेटर है। और उसके नीचे यहाँ पर पैराबोलिक एस ए आर है, एक और चीज़ है उसके नीचे। अगर हम टेबल अगर यहाँ पर चाहते हैं तो टेबल को भी हम लोग यहाँ पर इनेबल कर सकते हैं, इंडिकेटर टेबल जिसको हम लोग बोलते हैं। मैं स्टाइल में चल के भी आपको दिखा देता हूँ। स्टाइल में जैसे आप टेबल करेंगे यहाँ पर तो ये टेबल आ जाएंगी। थोड़ी सी डिलेड होती है क्योंकि यह फ्री tradingview का वर्जन है। और आप गौर से देखेंगे शायद ये इसकी सेटिंग जाकर के आप चेंज कर सकते हैं। यहाँ से विजिबिलिटी है, किस तरीके से यह दिखेगा, इसका पोजीशन कहाँ होगा, आप इसे प्ले कीजिए, आपको पता ही होगा। इसमें यहाँ पर बहुत सारी चीज़ें दी जाती हैं, यानी कि बैंक निफ्टी फ्यूचर, फिर निफ्टी के बारे में, फिर डाउ जोन्स क्या कर रहा है, विक्स क्या है, H D F C bank, I C I C I bank, Kotak Mahindra bank, Axis bank, S B I bank और इंडस इंड बैंक, और उनके जो वैल्यूज है वी डब्ल्यू एम ए के, फिर सुपर ट्रेंड के, आर एस आई और वी वी वैप के, वो यहाँ पर भी आपको दिखते रहेंगी। तो देख रहे हैं एक चार्ट है ऑप्शन स्कैल्पिंग वी टू और इसमें बहुत सारे इनबिल्ट फीचर्स पहले से ऐड किए हुए हैं। V WAP super trend, up trend begins में बाई, डाउन ट्रेंड बिगेंस में सेल, इस तरीके से ये चल रहा है। मैं इसको ओके कर दे रहा हूँ। तो हम लोग यहाँ पर देख रहे थे कि इसकी सेटिंग में क्या क्या चीज़ें थी। मैंने वीडियो को पॉज की थी इसलिए मैं फिर से यहाँ पर आ जा रहा हूँ। यहाँ पर आप टेबल को इनेबल और डिजेबल भी कर सकते हैं। मैं यहाँ पर अभी इसे हटा दे रहा हूँ। आप इसके साथ देख सकते हैं कि क्या क्या चीज़ है और किस तरीके से वो हेल्पफुल है। मैं यहाँ पर इंडिकेटर के बारे में अभी आपको बता रहा हूँ। जैसे यहाँ पर आप अगर वॉल्यूम दे देंगे, चूँकि ये इंडेक्स है, निफ्टी बैंक है और पंद्रह मिनट का चार्ट यहाँ पर ओपन है, तो आप इसको अगर दे दें कि प्रत्येक पंद्रह मिनट पे कम से कम पंद्रह और मिलियन मतलब होता है दस लाख, तो एक दो तीन चार पाँच में पाँच में लाख और एक दस लाख, तो फिफ्टीन मिलियन का अगर इस तरह देकर के इसको ओके कर देंगे तो ये यहाँ पर अभी देखिए घूम रहा है ना, यहाँ पर ये प्रोसेसिंग कर, कर रहा है और उसके बाद ऑटोमेटिक यह एडजस्ट करके सारे यहाँ पर जितने भी डॉट्स थे ये ख़त्म हो गए, क्योंकि एक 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 जो कैंडल है वो मैंने बोल दिया कि पंद्रह मिलियन से ऊपर हो तभी आप इस कैंडल को ड्रॉ करें।
जो भी है यहाँ पर ऑप्शन स्कैल्पिंग V2 में। आइए देखते हैं इसको कि किस तरीके से काम करता है। इसको अगर सिंगल आप यूज करेंगे ना तो आपको ज़्यादा इसमें कुछ दिखाई नहीं देने वाला, इसलिए मैं इसको की इंट्राडे लेवल इंडिकेटर्स के साथ यूज करता हूँ। यहाँ पर आप देखिए जैसे कि ये सुबह में प्रीवियस डे का है, यानी कि ये कितना 20 जनवरी का है। यहाँ पर इसने बाई सिग्नल दिया हुआ है और ये बाई सिग्नल तब दिया हुआ है और इसके बाद से ये कंटिन्यूस ऊपर गया है, पंद्रह पंद्रह मिनट का कैंडल है। तो आप देख रहे हैं कि अगर आप ये सुपर ट्रेंड इंडिकेटर का भी इस्तेमाल करेंगे तो इसमें कुछ चांसेस हैं कि आपके ट्रेड सक्सेसफुल हो जाएं। मैं चांसेस क्यों कह रहा हूँ, क्योंकि यह यहाँ भी तो पॉसिबिलिटी ही वर्क करेगी ना। सुपर ट्रेंड इंडिकेटर जो है वह ट्रेंड फॉलोइंग इंडिकेटर है। जब ये ट्रेंड रहेगा तो आपको इसका डायरेक्शन देगा और ये ट्रेंड ने डायरेक्शन दिया हुआ है, ये ऊपर गया और यहाँ पर सेल का फिर डायरेक्शन दिया और ये बीच में वहीं पर रह गया। और कुछ पर्टिकुलर पॉइंट्स यानी कि लगभग अगर ये डे कैंडल रहता तो पता चलता है, ये जैसे कि हाई गया यहाँ पर 700 और ये गया 513, लगभग 200 के करीब में ये रेंज बना करके रह गया है। तो की इंट्राडे लेवल इंडिकेटर्स तो अपना अच्छे से काम कर ही रहा है और ये भी क्या कहते हैं ऑप्शन स्कैल्पिंग V2 भी अपना काम बेहतरीन ढंग से कर रहा है। जैसे सेल सेल मिला यहाँ पर सिग्नल तो उसके बाद से कहीं सेल सिग्नल नहीं है। लेकिन एक बात ध्यान देने वाली है यहाँ पर कि ये तो स्टैटिक चार्ट है, ये तो अभी मतलब ये चार्ट फॉर्मेशन हो चुका है और मैं इसको आ, मतलब लाइव मार्केट में नहीं देख रहा हूँ, ऑफलाइन है, मतलब कि बंद है, मार्केट बंद है क्योंकि आज संडे है। और जब ये चालू रहता है तो इसमें कहीं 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 वो बनते रहता है। जैसे यहाँ पर बाई सिग्नल ये दिया हुआ है, बाई सिग्नल दिया हुआ है तो इतना देर के बाद कहीं सेल सिग्नल नहीं है, मतलब कंटिन्यूअस बाई है और यहाँ पर सेल है, पर ये स्टैटिक है इसलिए इस तरीके से है। जब ये डायनेमिक यानी कि जब इसमें मूवमेंट रहेगा तो ये कहीं ना कहीं, जैसे मान लीजिए ये रेड कैंडल है तो हो सकता है यहाँ पर कुछ समय के लिए नीचे आया हो और वहाँ पर वो सेल सिग्नल देना चाहा हो, लेकिन फिर नेक्स्ट कैंडल में इसके ऊपर चला गया हो। इस तरीके से जब जब ये लाइव रहेगा ना तो आपको अच्छे तरीके से पता चलेगा कि कहाँ पर बाई और कहाँ पर सेल सही तरीके से काम कर रहा है। सिंपल देखिए यहाँ पर जैसे सेल सिग्नल है और ये सेल सिग्नल नीचे की तरफ, मतलब सेल सिग्नल यहाँ दिया हुआ है और कंटिन्यूअसली यहाँ नीचे की तरफ गया हुआ है क्योंकि ये पंद्रह मिनट चार्ट में है। तो देखिए ट्रिमेंडस यहाँ पर प्रॉफिट की संभावना है। होता क्या है कि जब आपको सेल सिग्नल मिले यानी कि इस कैंडल को क्लोज होने के बाद ये स्टैटिक हो जाएगा, ठीक है, यहाँ पर सेल सिग्नल जनरेट हो जाएगा, मतलब कि आ जाएगा यहाँ पर। और उसके बाद यानी कि यहाँ पर अगर आप ट्रेड लेंगे, यहाँ पर ट्रेड लेंगे तो आप स्टॉप लॉस कुछ रखिए। जैसे ये कैंडल लगभग 80 पॉइंट का है, ठीक है, तो आप 80 पॉइंट का तो अपना स्टॉप लॉस रखेंगे नहीं, तो ये 15 मिनट का है तो 5-5 मिनट में इसको स्प्लिट कर लीजिए और उसके ऊपर रखिए कि ठीक है इसके नीचे अगर जाने लगा तो बहुत अच्छा, नहीं अगर ऊपर गया तो स्मॉल स्टॉप लॉस दे करके आप बाहर निकल जाइए। सेम तरीका कहीं भी है, जहाँ भी अगर इसके, इसके थ्रू अगर सिग्नल मिल रहा है, जैसे यहाँ पर सेल मिला तो हमको नेक्स्ट कैंडल पर क्या करना है, यहाँ पर यहाँ पर एंट्री लेना है एक स्मॉल स्टॉप लॉस लगा करके। इससे होगा क्या कि अगर आप सही रहेंगे, मतलब आपके डायरेक्शन में ट्रेड जाएगा तो आपको तो प्रॉफिट होना ही है, अगर गलत रहेंगे तो एक छोटा सा स्टॉप लॉस लेकर के बाहर निकलेंगे। यही तो trading का रूल है। यहाँ पर सही है तो ठीक है, डायरेक्शन में चला और उसके बाद हम लोग ट्रेल किए, और गलत हुए तो वहाँ पर इमीडिएटली हम लोग स्टॉप लॉस दे करके बाहर हो जाएंगे, सिंपल। जैसे यहाँ देखिए, यहाँ स्टॉप लॉस हिट हुआ होगा, बाई यहाँ से किए हम लोग और बाई में ये बाई में गया हुआ है, लेकिन फिर एकदम सेम इसी हाई को, ये, ये जो येलो लाइन है ना, प्रीवियस डे का हाई है, इसी हाई को रिस्पेक्ट करते हुए नीचे आ गया। तो की इंट्राडे लेवल इंडिकेटर और Option Scalping V2 का जब आप इस्तेमाल करेंगे तो आपको आसानी से समझ में आ जाएगा। देखिए यहाँ से ये डाउन आ रहा था, अचानक से ये अप गया, लेकिन ये जो रेसिस्टेंस था यहाँ पे, यानी कि प्रीवियस डे का जो हाई है वो एक रेसिस्टेंस की तरह है। तो इस Option Scalping V2 के जो बाई सिग्नल है इसको यहाँ पर यूज नहीं करना था। क्यों? क्योंकि ये प्रीवियस डे का हाई है और ये प्रीवियस डे का हाई है वो आज रेसिस्टेंस की तरह एक्शन लेगा। देखिए रेसिस्टेंस की तरह एक्शन लिया ही है और ये यहाँ से शार्प मतलब कि डाउन साइड ये मूवमेंट देने लगा, यानी कि आपके अगेंस्ट भी गया और एक स्टॉप लॉस आपका हिट हो गया, कोई दिक्कत नहीं। जब आप धीरे धीरे ट्रेड करने लगेंगे तो आपको पता चल जाएगा कि यहाँ पर ट्रेड नहीं लेना था, ठीक है, यहाँ पर ट्रेड नहीं लेना था क्योंकि यहाँ पर प्रीवियस डे का हाई है, इसके ऊपर अगर कैंडल गया रहता तब जा करके ट्रेड लेना था। यहाँ पर शार्प सेलिंग आ गई क्योंकि ये प्रीवियस डे का हाई है और रेसिस्टेंस यहाँ पर है। तो ये धीरे धीरे छोटे छोटे जो कॉन्सेप्ट है अगर आप सीखते जाएंगे तो आप अपने trading को इम्प्रूव कर सकते हैं। ये दोनों इंडिकेटर काफ़ी वंडरफुल, मतलब काफ़ी बेहतरीन तरीके से ये कार्य करते हैं, मतलब काम करता है ये। आप जब इसको यूज करेंगे तो खुद आप समझ जाएंगे। जैसे यहाँ पर देखिए सेल सिग्नल दिया है, तो ये सेल सिग्नल कब आएगा? जब ये कैंडल क्लोज होगा तब सेल सिग्नल मिलेगा इसमें, ठीक है। तो अगर कोई सोच रहा है कि मैं इतना बड़ा मूव कैप्चर कर लूँ तो ऐसा नहीं होगा, क्योंकि ये सेल सिग्नल उस समय नहीं आया रहेगा, ठीक है, उस समय यह सेल सिग्नल नहीं आया रहेगा, इस चीज़ को भी ध्यान में रखिए। और की intraday इंडिकेटर तो देख ही रहे हैं, ज़बरदस्त यहाँ पर वर्क कर रहा है। ये प्रीवियस डे का हाई है येलो लाइन, और यहाँ पर जब इंडेक्स पहुँचा है बैंक निफ्टी और उसके बाद इसने टाइम स्पेंड किया है, तो दोनों पॉसिबिलिटी थी कि ये ऊपर भी जा सकता है, नीचे भी जा सकता है, लेकिन इसने ज़्यादा पॉसिबिलिटी नीचे जाने की दिखाई है, नीचे जाने की दिखाई है। और नीचे जाने की पॉसिबिलिटी इसने दिखाई तो है, और अगर किसी को लग रहा है कि हाँ नीचे जाने की पॉसिबिलिटी है तो इस स्मॉल स्टॉप लॉस दे करके यहाँ पर वह नीचे का ट्रेड ले सकता था, यानी कि डाउन साइड ट्रेड ले सकता था। जिन्होंने लिया होगा वो काफ़ी प्रॉफिट में रहे होंगे, ठीक है। सिंपल सा फंडा है trading में कि आप छोटे लॉसेस दें और बड़े प्रॉफिट्स करें, ठीक है। अगर आप गलत हो तो स्मॉल स्टॉप लॉस दे करके बाहर निकल जाए, सही हो तो अच्छा से चलें, लंबा समय तक ट्रेल करें, ठीक है, लंबा समय तक ट्रेल करें। हाँ, अनएक्सपेक्टेड मूव को आप नहीं कैप्चर कर पाएंगे। जैसे यहाँ पर से रिजेक्शन हुआ, देख रहे हैं, ये नेक्स्ट डे 9:15, फिर यहाँ से भी ये रिजेक्शन हुआ, मतलब इस प्रीवियस डे हाई यानी कि इधर वाले जो हाई हैं उनको ये लोग लगातार रिस्पेक्ट कर रहे हैं, तो ठीक है, एक चीज़ तो मिल गया ना, डायरेक्शन तो मिल गया ना कि यहाँ पर किस तरीके से काम हो रहे हैं।
यही तो चाहिए हमको, मतलब अपने व्यू पॉइंट को सपोर्ट करने के लिए कुछ डाटा चाहिए और डाटा यहाँ चार्ट में ही मिलेगा। सबसे सबसे सिंपल है। जो इंडिकेटर भी यूज हुआ है यहाँ पर वो कोई भारी भरकम इंडिकेटर नहीं है कि कुछ एक्स्ट्राऑर्डिनरी चीज़ें बता दे रही हैं, वो प्राइस वॉल्यूम एक्शन, प्राइस और वॉल्यूम के आधार पे ही ये सब सारी चीज़ें यहाँ पर ड्रॉ की गई हैं और उसके पीछे की साइकोलॉजी आप समझ जाएंगे। ये जो लाइन ड्रॉ किया हुआ है कि इंट्राडे लेवल इंडिकेटर, उससे तो काफ़ी हेल्प मिल रहा है ना, कम से कम आप ये तो समझ गए ना यहाँ पर कि हाँ इस चीज़ को रिस्पेक्ट की जा रही है, यानी कि जो इंट्राडे लेवल्स हैं इंस्टीट्यूशनल प्लेयर्स के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है और वो उसको डिफेंड ज़रूर करते हैं, वो डिफेंड करते हैं, यहाँ साफ साफ दिख रहा है आपको। आप अगर चाहें तो बैक टेस्ट इसको कीजिए पूरा जा करके, आपको समझ में आ जाएगा कि हाँ देखिए देखिए यहाँ पर इस चीज़ को रिस्पेक्ट कर रहा है ना यहाँ पे, सही बात है। ज़्यादा इसमें टेंशन लेने की बात नहीं है, वो अधिकांश जगह उस चीज़ को वो रिस्पेक्ट करता है और रिस्पेक्ट जब वो करता है तब समझिए कि हाँ काम सही है। जैसे open equal to high, open equal to low वाला भी जो कॉन्सेप्ट है वो भी तो यूजफुल है ही, उसके पीछे की भी तो साइकोलॉजी है। तो हर एक चीज़ जो भी यहाँ पर इम्प्लीमेंट हो रहा है उसके पीछे की साइकोलॉजी है और उसी साइकोलॉजी के बेसिस पे ट्रेड लेना है और कुछ पॉसिबिलिटी में या तो प्रॉफिट होगा या तो आपका स्टॉप लॉस हिट होगा। स्टॉप लॉस ज़रूर लगाएं, ये बात काफ़ी ज़रूरी है। तो आपको जितना मैंने बताना था उसको मैंने बता दिया हुआ है कि option scalping V two indicator का नाम है, काफ़ी हेल्पफुल है, बहुत सारे इसमें अंदर इंडिकेटर्स दिए हुए हैं और उसका भी आप यूज कर सकते हैं। बाई सेल सिग्नल्स देता है और एक खास पॉसिबिलिटी पे ये वर्क करता है। आप अगर इसके बेसिस पे ही ट्रेड लेंगे तो आप देखेंगे कि अमू-, अमूमन आप, अ, सक्सेसफुल होंगे इस पर, लेकिन ये ट्रेड कैंडल के क्लोज होने पर ही आप लेंगे। So hope you enjoy this video, thanks for watching. Next session में हम लोग एक और इंडिकेटर के बारे में जानेंगे और मैं उसका वीडियो जल्द ही अपलोड करने वाला हूँ। नेक्स्ट सेशन में उसके बारे में हम लोग जानेंगे। Thank you.